गुड आप्टर और फ्रेंड्स नमस्कार दोस्तों यह सौरब डॉक कैनल आपका अपना चैनल और आप देख रहे हैं मुझे मैं हूँ सौरब वर्मा उत्तर प्रदेश वारा नसी से आज हमारे पास सेंट बनाड के पपी जाए हुए तो हमारे पास एक सैंपल पपी है आप आप कैसे पहचानेंगे कि यह ओरीजिनल सेंट बनाड ही है एक होता है सिंगल कूट है डोग कोट से आश्रνε क fraction में ब撚्चा है इसके बाल बहुत बड़े बड़े हैं और सेनमाट की दुम हमेशा मोटी होती है, लगबग मेरी तीन उंगली के बराबर इसकी एक दुम है, इतनी मोटी दुम है इसकी, ये एक मेन पहचान, और इसमें एक on मार्किंग होता है, एक off मार्किंग होता है, आँखों पर चश्मे नहीं होते हैं, तो वो बच्चे कुछ स सबस्ते मिलते हैं, आउट मार्किंग वाले, इसका देखिए, एक दम मार्किंग पूरा प्रॉपर है, स्मार्टी बॉइ, इसके इधर भी चश्मा है, इधर भी चश्मा है, और दोनों के बीच में, जो लाइनिंग है, ये बड़ी बराबर है, एकुरेट है, और बिल्कुल सही है, so this is a real, शो क्वालिटी, हेवी बोन, सेन बनाड, तो आपने से जो भी वीवर, सेन बनाड लेना चाहते हो, तो हमारे नीचे दिये हुए नंबरों पर कॉल कर सकते हैं, विचेश बाती है कि ये क्यों की बेसिकली है, ठंडे प्रदेश के डॉग्स होते, तो इनको बर सेन बनाड के विशय में बता रहो, विशेश तौर के, तो कोशिश करें कि एसी में रखे, एसी ना अवलेबल हो पाए, एटलिस्ट कूलर में रखे, और कूलर भी ना हो पाए, तो कम से कम नीचे का रूम हो, और उसके उपर पेड की छाया हो, और हमेशा इनको ठंडा पान से और यह बहुत प्यार करते हैं, इनके विशेज बात बताओं, यह बड़े फ्रेंडली होते हैं, अगर आपका सिक्यूरिटी गार्टिंग का मकसद है, तो यह बहुत बहुत के डरा देते हैं, सौ में से 99 लोगों को पॉमरेनियन से भी डर लगता है, वो सफेद वाले जो या पांडा जैसा लगे, मजाल है कोई चोर आपकी घर में घुच जाएगा, तो नहीं जरुवत है कि आप रॉट्विलर रखे, डॉबर में रखे, अपने आपको कटवाल ले, आज का जमाना दिखावे का है, तो दिखा के ही अगर चोरों को डराया जा सकता है, भगाया ज सब्सक्राइब करना बड़ा पसंद है, तो सेंबनाट बेसिकली होते बड़े अक्टिव है, लेकिन जब उन्हें ठंडा मौसम मिलता है, ठंडा माहल मिलता है, ये कूल रहते हैं, तब ये खुश रहते हैं, अब मैजुन में आप बान दिये, वहीं लू चल रहा है, गरम है बिचारे डिस्टरब हो जाते हैं, सुस्त रहेंगे, लुझ रहेंगे, पुंझ रहेंगे, फिर आप कहेंगे बहुत क्यों अब इस इन मलाट ले, माइन सेट कर ले, कि घरमियों में एसिआप दे पाएंगे, पहली चीज़, नहीं देंगे, तो इनके बाल जड़ेंगे, अ इस ही नहीं तो एक बड़ा कूलर आपको गर्मी लगती है मैं बनारस में यहां तो अड़तालीस अड़तालीस पचास पचास डिगरी टेंपरेचर हो जाता है और गर्मियों के दिन में तो रिक्षे वाले बिचारे चलते चलते गिरते हैं और गिर के ऑन दे स्कॉट डेथ हो इतनी विक्राल गर्मी पड़ती है अगर आप ठंडा नहीं दे सकते हैं तो मत लीजेगा सेन बनारे बहुत मेंटेनेंस मांगते हैं यह बाल बड़े होते हैं बालों की कौम्मी करनी होती है इतना साफ रखने के बाद भी आप देखें नीचे के पैर इसके थोड़े से यह मेंटेनेंस मांगेगा ग्रूमिंग चाहिए हफते हफते इसको आप कॉम्मिंग करेंगे डेली करें तो बहुत अच्छी बात है और सबसे बड़ी चीज सफाई से रखें बारिश में एक बार आप इसको टैलाने के लिए निकाल देते हैं अगर बारिश में जब गली मे सफेद से काला हो जाए तो कुछ चीजों का ध्यान में रख कर ही ब्रीट का चुनाओ करना चाहिए अगर आप गाओं में दिहात में रखना चाहते हो सोच रहे हैं हो जाएगा हो जाएगा मैं जुन यह दो महीने गर्मियों के दिशेश रूप से आपको ध्यान देने प्रेस बड़े खुश्रमा मिजास के होते हैं और मतलब नहीं होता है किसी से भी दोस्ती कर लेकिए तो अगर आप सोच रहे हो कि इतना सो किलो का है सवां सो किछ डौट का नोग है मेरे रिष्टदार को काट लेगा पडोसी को काट लेगा यह किसी को नहीं प्रक्ति होते ह लाखों में कोई एक बत्सलूकी करने वाला डॉक होता है जो खाट लेता है तो उसकी एक अलग बात है बाइनेचर इनका टेम्परेमेंट बहुत कूल होता है शान्त होते हैं और एक एक महिने के सेन बनाट को कम से कम पांच किलो शे किलो साथ किलो होना चाहिए यह काफी हेव मार्किंग बड़ी अच्छी है सिंबनाड है हमाँ पर साथ मेल है एक फीमेल है और तो आप में से जिन भी वीवर्स को यह वीडियो अच्छा लग रहा हो नीचे देवे नंबरों के कॉल करें विशेश सूचना सुभे 11 से शाम साथ बजे तक ही आपकी कॉलिंग और आपकी वाटसेट का रिप्लाई दिया जाएगा इसी समय के दौरान कॉल करेंगे तभी आपका फोन उठेगा 11 एम तू सेवन पीम थैंक्यू